Hello students, welcome again in this class. Today I am going to start a very important topic in English, narration, जिसे हम speech topic के नाम से भी जानते हैं. Narration का मतलब होता है वर्नन. हम किसी घटना का वर्नन दो तरीके से कर सकते हैं. या तो direct speech से या indirect speech से. यदि हम किसी घटना का वर्नन करने के लिए speaker के शब्दों का agitated यूज करते हैं, तो उसे हम direct speech कहते हैं. और यदि हम वक्ता के कहे हुए शब्दों को अपने शब्दों में समयवे परिस्तिती के अनुसार चेंज करते हुए वर्नन करते हैं, तो उसे हम indirect speech कहते हैं. लुक अट दा सेंटेंस राम सेट तू निशा, कॉमा, inverted कॉमा स्टार्ट, आइल हेल्प यूज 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 करने के लिए हमें इन्वर्टेड कॉमा का यूज करना पड़ता हैं. डारेक्ट स्पीच में किसी सेंटेंस के दो पार्ट होते हैं. पहला पार्ट कॉमा तक, जिसे हम रिपोर्टिंग वर्ब कहते हैं. दूसरा पार्ट जो inverted कोमा में लिखा गया है जो की speaker के words से जिसे हम reported speech के नाम से जानते हैं इसी sentence को यदि हम indirect speech में लिखेंगे तो इसे हम लिखेंगे राम told Nisha that he would help her तो इसमें हमने समेवे परिस्तितिक अनुसार शब्दों का change करते हुए उगटना का वर्नन किया है तो आईए देखते हैं इसमें हमने कौन-कौन से परिवर्तन किये हैं सबसे पहला परिवर्तन हमने said to को change किया है told me दूसरा परिवर्तन कोमा और inverted कोमा को हमने हटा लिया और इन दोनों पार्ट्स को जोड़ने के लिए हमने conjunction का यूज किया है देट का थार्ड परिवर्तन हमने इस प्रोनाउम आई के स्थान पे ही का यूज किया है तो ये है change in प्रोनाउम चोथा परिवर्तन की हमने will को change किया है would के अंदर जो की verbs मंदी परिवर्तन में आता है और last हमने you को change किया है हर में जो की pronounce मंदी परिवर्तन में ही count होता है competitive exam और board classes में direct speech को indirect speech में बदलना और indirect speech को direct speech में बदलने से संबंदित question पूछा जाता है तो आईए सीखते हैं पहले direct speech से किस तरह से हम sentence को indirect speech में change करते हैं तो सबसे पहला परिवर्तन reporting verb में direct speech से indirect speech में बदलते समय सबसे पहला परिवर्तन करते है reporting verb में reporting verb में क्या change किया जाना है यदि हमें reporting verb में say to दिया है तो उसे हम tell में change करते हैं यदि हमें say to दिया है तो उसे हम told में change करते हैं इसका मतलब say हमारी intransitive verb थी जिसके बाद हम direct object नहीं लगा सकते थे यहाँ preposition का use करने के बाद object दिया होता है लेकिन tell transitive verb है जिसके बाद direct object का use किया जा सकता है say intransitive verb की form को tell verb की form में बदल दिया जाता है लेकिन ये परिवर्तन तभी करना है जब हमें say के साथ preposition के बाद कोई object दिया होता है बिना object हम tell form का use नहीं करते यदि हमें reporting verb में simple say दिया है उसके बाद में to और object नहीं दिया तो हम say को say में ही रखते हैं यदि say दिया है उसके बाद to और object नहीं दिया तो say का say रह जाएगा और यदि say के बाद भी object और to नहीं दिया तो हम say में ही रखते हैं हम reporting verb में change तभी करते हैं जब हमें reporting verb say के बाद preposition के साथ कोई object दिया होता है क्योंकि tell transitive verb है जो केवल object के साथ ही use हो सकती है बिना object हम tell की form का use नहीं कर सकते हैं for example look at the sentence he says to me I can solve this puzzle तो यह direct speech में दिया गया है इसमें हम comma और inverted commas का use कर रहे है इस sentence को जब हम direct से indirect speech में change करेंगे तो सबसे पहले he का he रह जाएगा reporting verb says to दिया है इसके बाद हमें object भी दिया है तो हम इसे tell की form में बदलेंगे say में ऐसे लगा है तो हम tell में ऐसे लगा देंगे he tells me इसके बाद inverted comma और commas को हम हटा देते हैं यहाँ पे जोडने के लिए conjunction simple sentences में that का use करते हैं इसके बाद यह जो subject दिया है इसका change हम नीचे पढ़ते हैं first person है according to subject ही हो जाएगा इसके बाद verb में change नहीं होगा क्योंकि हमें reporting verb present tense में दी है verb में change तभी करते हैं जब यहाँ reporting verb में हमें past tense की verb form दी होती है that he can solve that puzzle यह था direct से indirect speech बनाते समय reporting verb में परिवर्तन जो हम simple sentence में करते हैं इसके बाद second use of conjunction जहां हम इन दोनों पार्ट्स को जोडने के लिए conjunction का यूज करते हैं तो हम simple sentences में that conjunction का यूज करते हैं और coma और inverted comas को हटा देते हैं conjunction का यूज करने के बाद हम जो third महतापूरण परिवर्तन करते हैं वो है personal pronoun में change personal pronoun में change करते समय हमें इस diagram को याद रखना है one two three upon sun one means first person pronoun यदि हमें reported speech में कोई first person pronoun दिया है तो उसको हम reporting verb के subject के अनुसार change करते हैं यदि reported speech में हमें कोई second person pronoun दिया है तो उसे हम reporting verb के object के अनुसार change करते हैं और यदि हमें reported speech में कोई third person pronoun दिया है तो उसे हम change नहीं करते and means no change तो इस तरह से first person pronoun reporting verb के subject के अनुसार second person pronoun reporting verb के object के अनुसार और third person pronoun कभी change नहीं होते आईए देखते हैं हम personal pronoun की table को हमारे पास English में दो first person होते हैं I and we इसकी तेन form देखते हैं I, my, me, we, our, us इसी तरह से second person you, your, you, single ही हैं English में third person he, his, him, she, her, her, it, its, it they, their, them personal pronoun में change करते समय एक बात ध्यान रखनी है कि हम pronoun की same case का यूज करते हैं यदि हमें pronoun nominative case subject की form में दिया है तो हम उसे change करते हुए nominative case में ही लिखेंगे और यदि हमें possessive case में दिया है तो हम उसे change करके possessive case में ही लिखेंगे और यदि हमें accusative object form में दिया है तो हम उसको change करते हुए object की form में ही लिखते हैं personal pronoun के इस change को समझते हैं हम एक example की help से जैसे की हमें एक sentence दिया है Manish said to Sarita I have returned your pen direct speech का ये sentence है comma और inverted commas के use में लिखा गया है जब इसे हम indirect speech में change करेंगे तो सबसे पहले Manish said to दिया है object दिया है said to change हो जाएगा told me simple sentence है इसके बाद object Sarita comma inverted commas हट जाएंगे इसके बाद हम conjunction का use करेंगे that अब हमें सबसे पहले first person दिया है I first person reporting verb के subject के अनुसार चेंज होगा reporting verb का subject हमारे पास में है Manish एक male name है male name के लिए हम use करते हैं he का और यहां पे हम use करेंगे he I के according यहां हम use कर रहे थे have have पलस verb की third form यदि reporting verb पास्टेंज में दी है तो head पलस verb की third form में change हो जाती है हम यहां लिखेंगे he had returned next हमें दुबारा से personal pronoun दिया है यह personal pronoun second person है तो इसको हम reporting verb के object के अनुसार change करेंगे तो यहां पे reporting verb का object है सरीता सरीता चुंकि एक female का name है female के लिए हम use करते हैं she लेकिन यहां your possessive case में दिया है तो हम she का possessive case हर यूज करेंगे returned her pen तो इस तरह personal pronoun का change करते समय हम direct speech से indirect speech बना सकते हैं यदि हमें कोई personal pronoun third person का दिया है तो उसमें हमें कोई change नहीं करना अब हम सीखते हैं चोथा महतपूरण परिवर्तन जो हमें direct से indirect sentence बनाते समय करना है tense संबंधी परिवर्तन वर्ब की form में change लेकिन ये ध्यान रखने वाली बात है कि tense संबंधी परिवर्तन हम तभी करते हैं जब हमें reporting verb past tense में दी है यदि हमें reporting verb में present tense दिया है तो हम reported speech के tense में कोई परिवर्तन नहीं करते हैं यदि हमें reporting verb में future tense दिया है तो भी हम reported speech के tense में कोई परिवर्तन नहीं करते हैं लेकिन यदि हमें reporting verb में past tense दिया है और वो sentence universal truth नहीं है सारव भौमिक सत्य नहीं है तो हम इस टेबल के अनुसार टेंस समंदी चेंज करते हैं तो देखते हैं सबसे पहला present indefinite tense यदि हमें दिया है reporting verb past tense की आ जाती है sentence universal truth नहीं है तो present indefinite tense में हमें दिया होता है verb की first form में S E I E S या हमें negative या interrogative sentence में do does के साथ verb की first form का यूज दिया होता है जिसे हम change करेंगे past indefinite tense में जिसमें हमें verb की first form को change कर देना है verb की second form में और यदि हमें do does के साथ verb की first form का यूज दिया है तो उसे हम change कर देंगे did plus verb की first form में जो कि interrogative और negative sentences में use होती है direct से indirect speech बनाते समय present के चारो tense, past के चारो tenses में change हो जाते है second, यदि हमें present continuous tense दिया है और reporting work past tense की दिया है तो उसमें हमें दिया होगा is, m, r first form of the work with ing इसे हम change करेंगे past continuous tense में जिसमें हमें change करना होगा is, m, r को change करना है वो जो वर में और work की first form में ing सेम रहेगा third tense मंदी परिवरतन present perfect tense यदि हमें दिया है जिसमें हमें hedge have के साथ work की third form दिया होती है इससे हम change करते हैं past perfect tense में जिसमें हम use करते हैं hedge have की जगे had plus work की third form यदि हमें fourth tense present perfect continuous tense में दिया होता है hedge have been first form of the work with ing इसको हम change करेंगे past perfect continuous tense में जिसमें हम use करेंगे had been first form of the work with ing ये थे चार present के tense की change यदि हमें past indefinite tense दिया हो simple past tense दिया हो जिसमें हमें वर्ब की second form दिया हो या did के साथ वर्ब की first form दिया हो not या interrogative वाले sentence में तो इस simple past tense को हम past of past यानि past perfect tense में change कर देंगे जिसमें हम use करेंगे head के साथ वर्ब के third form और यदि हमें past का second tense past continuous tense दिया है जिसमें हम use करते हैं वर्ब के साथ वर्ब की first form में ing तो इसे हम past perfect continuous यानि चोथे tense में change कर देंगे जिसमें हम use करेंगे had been first form of the verb with ing it means past simple को past perfect में change करना है और past continuous को past perfect continuous tense में change करना है ये थे हमारे tense समंदी में change इसके बाद यदि हमें will या shell दिया है उसके साथ वर्ब की first form दी है तो हम will shell को change कर देते हैं would में और यदि हमें can या may दिया है तो can या में change हो जाता है could या might में तो आइए इन परिवर्टन को समझते हैं example की help से जैसा कि हमें इस example में एक direct speech का sentence दिया है he said to me I completed my homework इसको जब हम indirect में change करेंगे तो first of all he reporting work to दिया है object दिया है told में change हो जाएगा he told me inverted commas commas हट जाएंगे इसके स्थान पे जोडने वाला world conjunction that का यूज होगा first person pronoun दिया है I change होगा reporting work के subject के अनुसार यहां आजाएगा he completed work की second form दिया है work की second form देने के साथ हम check करेंगे कि reporting work भी past tense में है work की second form में है तो इस past simple tense को हम change करेंगे past perfect tense में तो यहां हम यूज करेंगे had completed next pronoun दिया है my my first person है तो यह change होगा reporting work के subject के अनुसार subject के अनुसार he की possessive form बन जाएगी his homework he told me that he had completed his homework यदि reporting वर्ब पास्ट की नह देके present simple में दी होती यानि he says to me दिया होता तो हम यह वर्ब समंदी परिवर्तन नहीं करते हम वर्ब को same रख देंगे he says तो यहां बन जाएगा says बदल जाएगा tells me he tells me that he completed his homework हमें यह वर्ब समंदी परिवर्तन तभी करने हैं जब हमें reporting वर्ब पास्ट में दी होती है यह थी हमारे tense समंदी महतपुर्ण परिवर्तन जो हम direct speech को indirect speech में बदलते समय करते हैं जब हमें reporting वर्ब पास्टेंज के दी होती है इससे पहले हमने voice topic पड़ा voice topic में हम tense समंदी change नहीं करते बलकि उस tense के according B की form का यूज करते हैं उसमें tense change नहीं होता active speech voice की वर्ब फॉम और direct indirect speech की वर्ब फॉम आप अच्छे से पढ़ ले ताकि इनमें confused नहीं हो indirect speech में change करते समय किया जाने वाला last और पहता पुरण change in the words showing time and place time और place को show करने वाले words में परिवर्तन जब हम direct speech के sentence को indirect speech बनाते हैं तो हम नजदीकता दिखाने वाले words को दूरी दिखाने वाले words में change कर देते हैं क्योंकि direct speech effective होता है नजदीकता को show करता है जबकि indirect speech इतना effective नहीं होता थोड़े दूरी को show करता है तो कौन-कौन से परिवर्तन करते हैं मुख्य words हम यहां देखते हैं पहला this change हो जाता है that me these change हो जाता है those me, here, there me, now, then me, just me, then me change हो जाता है इसी तरह यदी हमें today word दिया है that day में change करते हैं yesterday को previous day में change करते हैं tomorrow next day में change होता है और यदी next day हमें दिया है following day के अंदर हम change कर देते हैं इसी तरह से ago, before में change होता है, either, di-der में change होता है, hence, dense में change होता है, और does, so के अंदर change होता है. इन words में परिवर्टन करते हुए, हम direct speech को indirect speech sentence में change करते हैं. इस change को समझते हैं हम example से, जैसा कि हमें यहां दिया है, he said to me, I shall return tomorrow. तो इस sentence को जब हम indirect speech में change करेंगे, तो सबसे पहल, he said to, change हो जाएगा, told me, object दिया है, me, commas, हटा के, conjunction का use करेंगे, that, first person pronoun दिया है, according to the subject, change हो जाएगा, he में, shell दिया है, जो की he subject के अनुसार, would में change होगा, क्योंकि reporting verb past की दी है, he, would, अधिकतर will और shell को would में ही change करते हैं, क्योंकि should एक अलग concept देता है, would के बाद हम use करेंगे, वर्ब की first form, return, tomorrow, tomorrow नज़तिकता दिखाने वाला word था, तो tomorrow को हम change कर देते हैं, next day में, तो tomorrow change होगा, next day, for a stop, next example, रमेश said to me, I am reading this book, तो इसको जब हम change करेंगे, रमेश, same रह जाएगा, reporting verb set to बदल जाएगी, told me, क्योंकि object दिया है, mean, इसके बाद कॉमा सहटा देंगे, conjunction यूज़ होगा, that, first person pronoun दिया है, change होगा subject के अनुसार, रमेश, मेल का नेम है, तो मेल के नेम के लिए हम use करेंगे, he, am reading, present continuous दिया है, reporting वो past में है, change हो जाएगा past continuous में, he के according हम लगाएँगे, words, reading, अब हम में दिया है, this, जो की, nearness को शो करता है, तो इसे हम remoteness में शो करने के लिए, change कर देंगे, that, book, तो इस तरह से, हम, नजदेकता दिखाने वाले words, दूरी दिखाने वाले words में, change करते हुए, direct से indirect speech, में करते हैं एक short exercise, हमें दिये गए tenses को, indirect speech में change करना है, आप भी इन sentences को, indirect speech में change कीजिए, और अपने answers, दुबारा वीडियो को प्ले करके, check करें, हमें first sentence दिया है, he said, he shall go to Jepore tomorrow, तो इसे जब हम indirect speech में change करेंगे, तो first of all, he, इसके बाद हमें reporting verb में change करना है, यहां reporting verb change नहीं होगी, क्योंकि हमें यहां, to के बाद object नहीं दिया, तो हम use करेंगे, set, कॉमास हटाते हुए, हम conjunction, simple sentence है, use करेंगे, that, इसके बाद हमें pronoun दिया है, third person में, जिसमें हम change नहीं करते, third person pronoun, adjectives use हो जाता है, इसके बाद, हमें verb form दी है, shell के साथ verb के first form, यहां हमारा subject ही हो गया, तो ही के according, हम shell को change कर देंगे, wood में, क्योंकि reporting verb, हमें past tense में दी गई है, wood के बाद, हम use करेंगे, verb के first form का, इसके बाद, to, जैपूर, next, time show करने वाला word है, tomorrow change हो जाएगा, next day में, next sentence, my father said to me, I don't like tea, यह direct speech का sentence है, इसको indirect speech में change करना है, तो first of all, my father, reporting verb, set to के बाद, हमें object दिया है, change होगी, simple sentence है, change होगी, told me, me, वामास को हटाते हुए, conjunction use होगा, that, I, first person pronoun है, change होगा, reporting verb के subject के according, subject है, my father, my father के according हम use करेंगे, he, don't like tea, तो यहाँ पे, don't word है, वो past में reporting verb है, तो यह change हो जाएगा, didn't like tea, inverted commas, हटा देंगे, next sentence, my teacher said, the sun rises in the east, तो इसमें, सबसे पहले, my teacher, reporting verb में, हम change नहीं करेंगे, क्योंकि इसके बाद, तू के साथ object नहीं दिया, conjunction, that का यूज करेंगे, इसके बाद, जो हमारा subject है, reported speech का, the sun, arises, इस form में change नहीं होगा, क्योंकि ये universal truth है, और universal truth में, हम change नहीं करते, चाहे हमें reporting verb past tense की दी है, क्योंकि ये तथे कभी change नहीं होता, तो इसमें हम same verb form का यूज करेंगे, arises in the east, next sentence, Monica says to me, I am singing a song, इसको indirect में change करते समय, पहले Monica says to, says के बाद में to plus object दिया है, tell की form में change हो जाएगा, Monica के according, tells, Monica tells me, conjunction का use करेंगे, that I first person है, change होगा, according to the subject of reporting verb, Monica, female name है, हम यहां पर यूज करेंगे, she, इसके बाद, present continuous tense दिया है, लेकिन यह past continuous tense में change नहीं होगा, क्योंकि reporting verb हमें present tense में दी है, यदि यहां past tense दिया होता, तो हम इस reporting verb को past tense में change करते हैं, अब हम इसे past tense में change नहीं करेंगे, हम present continuous की ही verb हम, I के साथ हम M का use करते हैं, शी के साथ हम use करेंगे, इस का, शी इस, singing, a song, inverted commas, omit कर देंगे, last sentence, he said to me, I was working in a school, इसको जब हम indirect speech में change करते हैं, first of all he, reporting verb हम use करेंगे, told, simple sentence है, इसके बाद object दिया है, me, conjunction यूज होगा, that, comma inverted, comma, omit कर देते हैं, हमें first person प्रोणाउम दिया है, subject में I, जो change होता है, reporting verb के, subject के according, यह बन जाएगा, he, इसके बाद हमें past continuous tense दिया है, जो change हो जाता है, past perfect continuous tense में, क्योंकि reporting verb हमें past tense की दिया है, past perfect continuous tense में हम use करते हैं, had been, first form of the verb with ing, he had been working, in a school, इस तरह के simple sentence, आप भी अपनी बुक से, direct speech से, indirect speech में बदलने की exercise करते रहें, इस तरह के वीडियो लगाता प्रापत करने के लिए, आप start english channel को subscribe करें, और अपना feedback comment box में जरूर लिखें, मिलते हैं, नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, good bye,